तूबा की तबीयत ख़राब थी, जिसकी वजह से फैसल आज ऑफिस नहीं गया था। कमरे का दरवाज़ा नॉक हुआ तो सामने Yahya को खड़े देख फैसल को खुशगवार से हैरत हुई।
अरे Yahya, तुम यहाँ आओ बैठो।
फैसल के कहने पर वो अंदर आया।
मैं गुड़िया की तबीयत पूछने आया था पॉप्स।
वो भी Aryan की तरह उसे गुड़िया कहता था। मैं अल्लाह के करम से अब ठीक हूँ बेटा, तूबा ने मुस्कुरा कर कहा।
हाँ, अब इतना खिदमत गुजार जिसका शोहर हो, बीवी ठीक ही होगी ना।
फैसल ने कॉलर झाड़ते कहा। Yahya उसकी एक्टिंग पर हंस दिया।
अच्छा पॉप्स, मैं जल्दी में हूँ, मुझे आप दोनों से एक इजाज़त चाहिए थी।
हाँ बोलो बेटा।
गुड़िया, दरअसल मैं आपकी बेटी मतलब स्नो वाइट को अपने साथ बाहर ले जाना चाहता हूँ। कहाँ? पॉप्स, वो शहज़ीन की मेहंदी है, वहीं जा रहा हूँ। सोचा उसका माइंड भी ज़रा फ्रेश हो जाएगा।
Yahya ने रटी रटाई बात दोहराई। फैसल ने तूबा की तरफ देखा। मुझे कोई मसला नहीं है, अगर उम्माइमा जाना चाहती है तो ज़रूर चली जाए, उससे मुस्कुरा कर कहा।
स्नो से पूछ लो, अगर वो जाना चाहती है तो ले जाओ, मगर रात जल्दी वापस आ जाना। फिक्र ही ना करें पॉप्स, जल्दी वापस आ जाएंगे।
Yahya खुशी के मारे उसे ज़ोर से गले लगा था, उसके कमरे की तरफ भागा।
चलो चलो चलो, जल्दी से तैयार हो जाओ।
उसके कमरे में आते ही Yahya ने शोर मचा दिया। मगर क्यों, जाना कहाँ है? उमाइमा जो उसे इतने दिनों बाद देख रही थी, एकदम से खुशी से बोली थी।
मेहंदी के फंक्शन में जा रहे हैं।
किसकी मेहंदी? वो किताबें रख कर उठी।
शहजी की है, तुम भी साथ चलो, बहुत मज़ा आएगा। रोशाने भी आ रही है।
उमाइमा जो मना करने वाली थी, रोशानी की आमद का सुनते सारा स्वाद में हिला गई। रुको, मैं डैड से पूछ कर आती हूँ।
अरे पूछ कर आ रहा हूँ। स्नो, जल्दी से तैयार हो जाओ तुम बस।
उसका हाथ पकड़े Yahya ने उसका रास्ता फ़ौरन से रोका था। ओके तुम जाओ, मैं रेडी होके आती हूँ।
ओके, सिर्फ बीस मिनट हैं, जल्दी तैयार हो, मैं आता हूँ।
Yahya एकदम से कहता वहाँ से गायब हुआ। उमाइमा भी पुरजोर सी वार्डरोब की तरफ बढ़ी थी, ये जाने बिना कि ये एक और भयानक रात थी जो उसकी गुस्से सर ड्रोनी भयानक रातों में दर्ज होने वाली थी। शाम के साए गहरे हो रहे थे। वो तीनों इस वक्त गांव में एक खुफिया घर में खुफिया तरीके से मौजूद थे।
हमें मालूम हो गया है वो तमाम लड़कियों को मंगल की रात कहाँ लेकर जाते हैं। कहाँ? यहाँ से दूर एक तवाइफ का कोठा है, कुछ को वहाँ लेकर जाया जाता है, जबकि कुछ लड़कियों की स्मगलिंग की जाती है। इसके अलावा जिन लड़कियों की स्मगलिंग की जाती है उनका एक अलग खुफिया अड्डा बनाया गया है, जहाँ हज़ारों की तादाद में लड़कियाँ मौजूद हैं। उनकी लोकेशन?
murslin ने आईब्रो उचकाते पूछा।
अहमद शाह जी कोई काम अधूरा नहीं करता।
कहने के साथ ही उससे एक कागज़ का टुकड़ा टेबल पर रखा था।
बड़े पापा तक खबर पहुंचाई या नहीं? उन तक खबर पहुंच गई है सर,
सादिक ने जवाब दिया।
मगर ऑर्डर आया है कि अभी आप लोग वहाँ हमला नहीं करेंगे। वो चाहते हैं अभी मज़ीद आप दोनों यहाँ रहें ताकि कोई और ऐसी मालूमात हो तो वो भी हाथ लग जाए। मैं उनके असूलों की पाबंदी करूँगा।
murslin ने फ़ौरन से कहा।
natasha मैम कहाँ है?
अहमद के सवाल पर murslin ने गुस्से से लब भींच लिए।
आ जाएगी वो। तुम दोनों जाओ अब यहाँ से, वरना किसी को शक हो सकता है। मैं भी निकलता हूँ।
murslin ने बात को टालना चाहा था। अभी वो घर से बाहर निकलता अहमद ने उसका रास्ता रोका।
मैंने आपकी बीवी को हवेली में जाते देखा है, मैं जानता हूँ।
जवाब भी वैसे ही आया। जवाबन अहमद ने हैरत से आईब्रो उचकाई, जैसे पूछना चाहता हो फिर वो इतने सुकून में कैसे बैठा है।
She is an agent with a face of angel and mind of a killer.
उससे फ़ख्रिया अंदाज में कहा।
She is wild too.
Ahmad ने फ़िक्रा उछाला।
She is wild but loyal.
वो हाजिर जवाब था। वो वापस से अपने घर में आ गया। वो इस तरह भी कैफियत में इधर उधर चक्कर काटने लगा। वो जानता था वो हवेली गई है, वो उसे जाने नहीं देना चाहता था। वो बहादुर सही मगर murslin को उसकी फ़िक्र सता रही थी। अभी भी वो गुस्से में भरा उसी का इंतज़ार कर रहा था। जब वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आई, चेहरे पर थकन के आसार नुमायाँ थे। बालों का जूड़ा खोले वो चारपाई पर बैठ गई।
मैंने मना किया था वहाँ जाने से, फिर क्यों गई तुम?
वो उसके सर पर पहुंचे गुस्से से धाड़ा। मैंने तुम्हें साथ चलने को कहा था, तुमने खुद ही मना कर दिया। वो दो बदो जवाब देती जूते उतारने लगी। murslin ने उसके बाजू पकड़े झटके से उसे अपने सामने ला खड़ा किया।
बकवास मत करो, मुझे ये जवाब दो, जब मैंने कहा कि वहाँ खतरा है तुम वहाँ अकेली नहीं जाओगी, फिर क्यों गई तुम?
वो शिद्दत से सबसे चीख पड़ा, तुम वो इंसान हो murslin रमीज़ शाह, और natasha रज़ा मर भी जाए तो तुम्हारे पास उसी कब्र पर फातिहा पढ़ने के लिए भी वक्त नहीं होगा, तो ये झूठी फिक्र किस बात की दिखा रहे हो तुम मुझे? वो कितने दिनों से उसकी बातें बर्दाश्त कर रही थी, आज एकदम से फट पड़ी। उसके बाजू पर गिरफ्त मज़ीद सख्त हुई थी।
तुम अपनी पर्सनल थिंकिंग को इस मिशन से दूर नहीं रख सकती क्या?
वो लब भींचे उसके चेहरे पर हो रहा। क्यों सच इतना कड़वा लग रहा है murslin शाह कि सुनने की सकत भी नहीं है तुम में? उससे मज़ीद वार किया।
मुझे तुम्हारी फिक्र नहीं है natasha रज़ा, तुम मेरी कुछ नहीं लगती जिसके लिए murslin रमीज़ शाह मारा मारा फिरेगा।
उसके बाजू छोड़े उसे इत्मीनान से कहा। natasha साकित हुई।
तुम एक लम्हे की तरह हो, जो अब है अगले लम्हे नहीं होगी, समझी खुद को? मेरी तर्ज से अपनी इतनी अहमियत देना छोड़ दो। और हाँ,
वो रुक कर बोला। natasha ने किरची किरची होते दिल समेत उसकी तरफ ज़ख्मी नज़र उठाई।
तुम सही कह रही थी, तुम मर भी जाओ तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ेगा। फ़र्क वहाँ पड़ता है जहाँ कोई रिश्ता हो, और तुम तो मेरे मयार तक भी नहीं पहुँच सकती। रिश्ता बनाने का तो मैं सोच भी नहीं सकता।
वो तनफ़्फ़ुर से कहता एकदम से मुड़ा। natasha जहाँ की तहाँ खड़ी थी। वो समझती थी वो उसे नापसंद करता है, मगर वो तो उससे नफ़रत करता था, वो भी इतनी शदीद। natasha का दिल चाहा इतनी तौहीन पर वो उसकी आंखों के सामने से ओझल हो जाए और फिर उसे कभी नज़र ना आए। वो टूटे दिल को संभालती खुश्क आंखें लिए भारी कदम उठाए उसके साथ से गुजरी बाहर निकली। वो बेइख्तियार पूछ बैठा, मरने जा रही हूँ। सपाट अंदाज।
शौक से जाओ।
उसने एक आखिरी जुमला कहा जो natasha रज़ा की रूह पर आखिरी ठोकर और जिस्म चीरते थप्पड़ की तरह लगा था।
ओके, हम इंतज़ार कर रहे हैं। भाई, क्या आपने ताहा को इन्फॉर्म कर दिया? हाँ फैसल, वो भी पहुंचने वाला है, बेफिक्र हो। आज बादशाहान की बर्बादी की शुरुआत हर हाल में होगी इंशाअल्लाह।
उन सबने बायक वक्त कहा। गन वेस्ट में रखे वो मोबाइल पर देखता अपनी जीप की तरफ आया था। गाहे बागाहे वो एक नज़र चलता सामने भी डाल रहा था। ताहा के बढ़ते कदम अचानक रुके, वो पल को ठटका और फिर खुद को संभालता जीप के साथ खड़ी अफाफ को मुकम्मल इग्नोर किए आगे बढ़ गया। उसकी बेतनाई पर अफाफ का मुंह खुला रह गया। वो काफ़ी दिनों से नोट कर रही थी, ताहा जहाँ भी उसे देखता था रास्ता बदल लेता था या फिर बिल्कुल ही इग्नोर किए गुजर जाता। उससे ना चाहते हुए भी गिल्ट फील होने लगा था। वो उससे बात करना चाहती थी, मगर ताहा मीर का मिजाज ही नहीं मिलते थे। मगर आज वो हिम्मत करके आ ही गई थी, मगर उसकी इतनी बेरुखी पर अफाफ के दिल को ठेस पहुंची थी। मुझे आपसे बात करनी है। वो जीप में बैठा अफाफ यकदम बोल उठी। ताहा पलटा और एक तुंद नज़र उस पर डाले। जीप का दरवाज़ा ठास से बंद करता उसके सामने आ खड़ा हुआ। अफाफ उसकी तेज़ नज़रों से घबराती एक कदम पीछे हुई। उसे क्या खबर थी वो इतनी फर्माबरदारी दिखाएगा।
जल्दी बोलो लड़की, मुझे और भी बहुत काम है।
अफाफ को जो उसे घूर रही थी उसी कराहत आवाज़ पर चुप नहीं बोलना था वही बोल गई। आ, आप मुझे इग्नोर क्यों कर रहे हैं?
इंटरेस्टिंग मैडम अफाफ रजा।
ताहा ने हंसते ताली बजाई। अफाफ को पागल लग रहा था।
तुमसे बात करता हूँ तो तुम्हें प्रॉब्लम होती है। निकाह का कहा तो तुम रिजेक्शन मेरे मुंह पर मारकर चली गई, और अब चाहती हो मैं तुम्हें इग्नोर भी ना करूँ।
उससे करीब आते वो गुस्से से चिंगाड़ा। अफाफ तमसाते ज़ोर से आंखें मीच गई। उसका पोर पोर खौफ में डूबे देख ताहा ने उसकी बंद आंखों से नज़रें हटाई।
मुझसे दूर हो अफाफ रजा, और आइंदा तुम मेरे रास्ते में नज़र मत आना।
एक एक लफ्ज़ चबा कर कहते उसे सर्द मेहरी से उसकी कांच जैसी शफाफ आंखों में मोती उतरते देखे, मगर हमेशा की तरह इग्नोर कर गया। मैं आपसे बदतमीज़ी नहीं करना चाहती थी। ना जाने क्यों अफाफ को उसकी बेरुखी खलने लगी।
तुम बस शुक्र अदा करो कि मैंने तुम्हें इस बात की सज़ा नहीं दी, वरना ताहा मीर अपने कोल का पक्का है, वो तुम्हें तुमसे चुरा भी सकता था, मगर मैंने ऐसा नहीं किया, इसलिए अपनी जान बचाओ और मेरे सामने आने से गुरेज करो। ये ना हो मैं अपना इरादा बदल दूँ।
उससे करीब झुकते मायने ऐसी से कहते वो उसकी आवाज़ सल्ब कर गया। अफाफ तेज़ होती धड़कनों में उसके वजीह चेहरे को गौर से देखती नज़रें चुरा गई। ताहा मुस्कुराहट छुपाए जीप स्टार्ट करता जा चुका था। सॉरी भी नहीं बोलने दिया, इतनी बातें सुना दी और मेरी सुने बगैर ही चला गया। वो गुस्से और गम की मिली जुली कैफियत में आंसुओं को रोकती उमायमा के कमरे में आई। आप भी स्नो तैयार नहीं हुई क्या अभी तक? चेंज करने गई है, ऑलमोस्ट रेडी है। izah ने नज़र उठाई, उसके बुझे चेहरे को देखते वो उसके पास आई थी। क्या हुआ है अफाफ, तुम्हारा चेहरा क्यों उतरा हुआ है? किसी ने कुछ कहा है क्या? izah के पूछने की देर थी, वो फट पड़ी।
एक ही बंदा है इस घर में अभी, आपका खड़ूस भाई, जो अफाफ रसा के पीछे किसी जिन की तरह पड़ा हुआ है, जब देखो रोब झाड़ता रहता है। मैं सॉरी बोलने गई और मेरी सुनी नहीं, खुद ही इतनी बातें सुनाकर चले गए। अब मुझे बताएं, कोई ऐसा करता है क्या? तुम दोनों का अभी से ये हाल है तो शादी के बाद तो जंग बर्पा होगी मलिक विला में फिर। शादी? क्या मतलब अभी? किसकी शादी? उसे सदमा ही तो लगा था। तुम्हारी और खड़ूस, मेरा मतलब है taha भाई की। उमाइमा बाहर आती खुशी से चहचहाई। हाँ, उड़ती उड़ती खबर मिली है, वकास अंकल ने भी हाँ कर दी है। izah ने उसके सर पर एक और धमाका किया। इतना बड़ा चीटर इंसान मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। वो ट्रांस की कैफियत में बड़बड़ाई। कुछ कहा क्या तुमने? मुझे नींद आ रही है, मैं अपने रूम में जा रही हूँ। afaf कहती रुकी नहीं थी। वो ड्राइविंग कर रहा था, मोबाइल रिंग हुआ। नंबर देखते उसके चेहरे पर जानलेवा मुस्कुराहट ने अहाता किया।
हेलो जी, कौन?
मज़ीद आग लगाई गई। मैं आपका कत्ल कर दूंगी। आप इतने बुरे इंसान कैसे हो सकते हैं? afaf फट पड़ी। यकीनन उससे निकाह वाली बात मालूम हो चुकी थी। taha ने सोचे लब दांतों तले दबाए।
इस सवाल का जवाब मैं तुम्हें निकाह के बाद फुर्सत से दूंगा जाने taha।
वो गंभीरता से कहता उसकी बोलती बंद कर गया। मैं आपसे निकाह नहीं करूंगी, किसी सूरत नहीं करूंगी। मुझे आप बोल रहे हैं कि मैंने रिजेक्शन आपके मुंह पर मारा और दूसरी तरफ आपने मेरे डैड से हाँ भी करवा ली।
तो मैंने कौन सा गन पॉइंट पर हाँ करवाई है उनसे? उन्होंने अपनी मर्जी से रजामंदी दी है।
वो दो बदो बोला। डैड से तो मैं खुद बात कर लूँगी, मगर आप मेरी।
तुम मेरी बात कान खोल कर सुनो afaf रजा।
वो कोई धमकी देती taha की गर्जदार आवाज़ ने उसकी ज़बान पर लकवा मारा।
खबरदार, अगर तुमने मज़ीद कोई भी तमाशा लगाने की कोशिश भी की तो याद रखना, चाहे जिसके सामने मना कर लो, आना तुमने फिर भी taha मीर की दस्तरस में है। और अगर तुमने मेरी खिलाफ वर्जी की तो भूल जाना मैं तुम्हारे साथ कोई नरमी बरतूंगा।
अच्छे से बावर करवाता वो फ़ोन काट चुका था। दूसरी तरफ afaf वकास से बात करने का सोचती मोबाइल बेड पर पटकते लेट गई। वो दोनों जल्दी बाहर पोर्च तक आई थी, जहाँ Yahya उनका इंतज़ार कर रहा था। अभी मैं Yahya को बता दूँ ना? किस बारे में दिल? अभी यही कि मैंने कराटे सीखे हैं, वो बहुत खुश होगा। उसके चेहरे से ही नहीं, लहजे में भी एक अलग ही खुशी की रौनक थी। izah ने दिल ही दिल में इस खूबसूरत सी स्नो वाइट की ढेरों बलाएं ली थी। हाँ बता देना। उसका गाल चूमे वो अंदर चली गई। Yahya जो किसी की कॉल सुन रहा था, वो उमाइमा को आते देख पल को अपनी जगह साकित हुआ। ऑरेंज कलर की शरारे में मलबूस वो हमरंग दुपट्टे को हिजाब जैसे उड़े चलती हुई उसकी तरफ आ रही थी। Yahya को वो कोई अप्सरा मालूम हुई थी। वो हर तरफ उसे ढूंढ चुका था, मगर उसे कहीं नहीं मिली थी। गाँव से हवेली यहाँ तक कि वो स्कूल तक छान आया था। दर दर की खाक छानने वो शिकस्त खुर्दा सा वापस उस घर में लौट आया।
एक बार मिल जाओ, तुम्हें बताऊंगा मनमानी कैसे करते हैं।
हाथ का मुक्का बनाए उसने ज़ोरदार तरीके से सामने दीवार में दे मारा। वो गांव नहीं था, उनके दुश्मनों का इलाका था, जहां वो अपनी ज़िंदगी की अनमोल शय को खो चुका था। अजीब वसवसे उसके दिल को हिला रहे थे।
अहमद और सादिक घर में दाखिल हुए, वो भी मायूस नज़र आ रहे थे। murslin कुछ भी पूछे बगैर शिकस्त खोरदा सा कदम उठाता घर से बाहर निकल गया।
आप कहाँ जा रहे हैं अब? उसे ढूँढने जा रहा हूँ।
वो कहता निकल गया।
सादिक, तुम इनके साथ जाओ। वो भी परेशान है अपनी नकली बीवी, मेरा मतलब है natasha मैडम की वजह से।
अल्फाज दुरुस्त करते अहमद ने एक साइड पर होते मोबाइल निकाला। शादी मेंशन के बड़े से रकबे पर पहले हॉल में मुनक्किद की गई थी, जहाँ के हर कोने को इंतहाई खूबसूरती से सजाया गया था। निकाह की रस्म एक रोज़ पहले अदा हो चुकी थी। आज रात मेहंदी का फंक्शन था और दूल्हा अपनी बीवी को स्टेज पर अकेला छोड़े खुद मोबाइल कान से लगाए एंट्रेंस पर खड़ा था। तभी मेन गेट से पोर्च पर गाड़ी आकर रुकी। उसके बाद एक और गाड़ी पोर्च पर रुकी। पहली गाड़ी से बिलाल और अरसल नीचे उतरे, जबकि दूसरी गाड़ी नैना की थी, जिससे रोशाने और नैना एक साथ उतरी थी।
वेलकम वेलकम, पूरा घंटा लेट हो तुम सब।
मुंह बनाकर कहते शहज़ीन खुशी से आगे बढ़ा।
यार जानी, इन लड़कियों ने लेट करवाया है कसम से, वरना हमने कौन सा सुर्खी पाउडर लगाना होता है।
बिलाल उन दोनों को घूरता तड़क कर बोला।
रात हो गई थी, इनको साथ लाना था, अकेला कैसे आने देता?
अरसल ने वजह बताई।
हाँ, भाई की जान थी ना गाड़ी में, अकेले कैसे आने देता?
बिलाल ने मुंह बसोरे कहा।
शर्म करो बिलाल, तुम्हारी होने वाली भाभी हूँ मैं। तू भी शादी कर लेता तो हम भी कहते बिलाल लेट हो गया, ज़रूर भाभी ने देर करवाई होगी।
शहज़ी ने हंसकर कहा तो सब बिलाल की शक्ल देखकर हंस दिए, जो कानों में उंगलियां दिए खड़ा था।
ज़्यादा खीखी ना करो, ये शादी नहीं बर्बादी है, और ऐसी बर्बादी तुझे ही मुबारक हो मेरे भाई, हम तो सिंगल ही खुश हैं।
उससे लापरवाही से कहते कंधे उचकाए तो सब उसकी सोच पर तास्सुब करके रह गए।
अपना Hero नहीं नज़र आ रहा, वो क्यों नहीं आया अभी तक? नंबर बन जा रहा है उसका, मैंने ट्राई किया था।
अरसल के जवाब पर शहज़ी कुछ कहता नैना बोल पड़ी, मेरी बात हुई थी विला से, वो निकल चुका था, अभी पहुंचने वाला होगा। मोबाइल पर नज़र गाड़े उससे कदरे मसरूफियत में बताया, जिस पर अरसल, शहज़ी और बिलाल ने उसे घूरने के साथ मुंह के साफे भी बिगाड़े थे। रोशाने उन तीनों को पुरसकून रहने का इशारा देती ज़बरदस्ती का मुस्कुराई थी। उन्हें समझ नहीं आता था Yahya मीर जिससे सिर्फ बात करने के लिए लड़कियां बहाने ढूंढती हैं, वो नैना इकबाल जैसी नकचढ़ी लड़की पर दिल हार बैठा था, उसे पसंद करने लगा था, जिससे उनका पूरा ग्रुप आशना हो चुका था, मगर रोशाने समेत नैना उनको एक नज़र नहीं भाती थी, जिसकी मुश्तरका वजह स्नो वाइट थी। पोर्च पर गाड़ी आकर रुकी, उन सब की नज़रें उठी और पलटने से इनकारी हो गई। Yahya मीर वाइट कलफ लगी शलवार कमीज़ में मलबूस कंधों पर चादर रखे अपनी पूरी शान और शौकत से गाड़ी से नीचे उतरा था। उसके चेहरे पर फैली खुशी और रौनक, उसकी सहर अंगेज़ शख्सियत वहाँ सबको पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जा कर रही थी। वो सब मुस्कुराते उससे देख रहे थे, मगर फिर हैरान हुए जब वो उनकी तरफ आने की बजाय गाड़ी की दूसरी तरफ बढ़ गया। क्या Yahya किसी को साथ लाया है?
क्या पता हमारी होने वाली भाभी को लाया हो।
बिलाल ने यूं ही नैना को देखते तंज़िया अंदाज में कहा। वहीं नैना उसके साथ गाड़ी से बाहर आती लड़की को देखकर जलकर खाक सर हुई थी।
उन सब की नज़रें भी उमाइमा शाह की तरफ उठी। फंक्शन में मौजूद तमाम लोग दुल्हन को छोड़े उससे देख रहे थे। वो कंफ्यूज सी डरी सहमी सी Yahya का हाथ थामे गाड़ी से उतरी और फिर उनकी हैरत की हद वहाँ ख़त्म हुई जब Yahya ने हाथ बढ़ाकर उसका हिजाब दुरुस्त किया। फिर एक मुस्कुराहट उसकी तरफ पास की जिसका मतलब था पुरसुकून रहो। उसको चलने का इशारा देते वो दोनों अपने ग्रुप की तरफ आए थे। रोशानी, ये कौन है Yahya के साथ? ये मलिक विला की तीसरी शहजादी है। इसका नाम उमाइमा शाह है, मगर Yahya इसे स्नो वाइट कहता है क्योंकि ये बहुत खूबसूरत है। रोशानी वालहाना अंदाज में कहती उन सबको मुस्कुराने पर मजबूर कर गई, सवाए नैना के जो गुस्से से सुर्ख होती उन्हें देख रही थी।
यार हमारी होने वाली भाभी कितनी प्यारी है ना, माशाअल्लाह।
बिलाल ने नैना की तरफ देखते फिक्रा उछाला, मगर उसी वक्त अरसल ने उसकी पेट में कोनी मारी।
ज़्यादा शोखा ना हो, तेरे Hero को बिल्कुल नहीं पसंद ये वाहियात बातें, वो भी गुड़िया के सामने तो कतन नहीं, इसी खामोश है।
अरसल दांत पीस कर बोला, मगर वो बिलाल ही नहीं जो खामोश रह जाए।
शादी मुबारक हो भाई।
Yahya शहसे के बगलगीर हुआ।
बहुत शुक्रिया, अब समझ आ रहा है तू लेट क्यों हो गया।
ज़रा सी नज़र Yahya के सामने खड़ी उमाइमा पर डाली। वो गहरी मुस्कुराहट के साथ बोला,
ट्रैफिक बहुत था इसलिए लेट हो गया, वैसे ये स्नो है।
Yahya ने मुस्कुराते उसका तारुफ करवाया, ये स्नो वाइट है, तुम्हारी बचपन की दोस्त प्लस कज़न
प्लस हमारी होने वाली भाभी।
रोशानी का जुमला पूरा होने से पहले ही बिलाल ने कदरे ऊंची आवाज़ में कहा। जहाँ उमाइमा ने सर झुकाया वहीं Yahya ने उसे खुरी से नवाजा।
अल्लाह तुम दोनों की जोड़ी हमेशा सलामत रखे और हासिदों की नज़र से महफूज रखे।
उन दोनों के सर से हज़ार के चंद नोट घुमाते बिलाल हवा की तेज़ी से कहता पीछे को हुआ और फिर वो नोट जाकर नैना के हाथ में पकड़ा दिए।
ये किसी फ़कीरनी को दे देना नैना, मैं ज़रा आता हूँ।
अपना काम ख़त्म किए वो हाथ झाड़ता मोबाइल निकाल कर साइड पर चला गया।
छोड़ना यार, एमे तुझे मालूम तो है दिमाग नाम की चीज़ नहीं है इस कमीने के पास।
Yahya कुछ सख्त कहता अरसल ने बीच की राह निकाली थी। Yahya भी खामोश हो गया क्योंकि वो शहजी के फंक्शन में कोई बदमस्ती नहीं चाहता था। Yahya नैना की तरफ गया जो नतने फुलाए उसे ही घूर रही थी।
रोशाने, गुड़िया को अपने साथ ले जाओ।
चलो स्नो, मैं तुम्हें शहजीन की वाइफ से मिलवाती हूँ। वो चल उसके हमरा रही थी, मगर नज़रें नैना और Yahya पर थी टिकी थी, जहाँ Yahya और वो किसी बात पर बहस करते नजर आ रहे थे। ना जाने क्यों उसे कुछ सही नहीं लग रहा था। उसका यूं पलट के देखना सबने नोट किया था।
यार मेरा दिल चाह रहा है मुझे जादू करना आता हो तो अभी तक मैं इस नैना चुड़ैल को यहाँ से क्या इस दुनिया से ही गायब कर चुका होता।
बिलाल वापिस आता दांत पीस कर बोला,
तो पहले ही बहुत बकवास कर चुका है, इसलिए चुप रह, बेहतरी है तेरी, वरना क्या होगा।
उल्टा बिलाल तैश में आ गया।
यार कहने को तो गुड़िया को बहन कहता है और तू Yahya के साथ इस लड़की को बर्दाश्त भी कर रहा है, सब जानते हुए भी।
बिलाल का गुस्सा सातवें आसमान को पहुंचा हुआ था।
मैंने उसे समझाया है, मगर वो नहीं समझ रहा। बिलाल मैं कुछ नहीं कर सकता। ये सब इन दोनों की किस्मत पर डिपेंड करता है।
बिलाल ने अफसोसदी से कहा तो शहजी ने उसका कंधा थपथपाया। तो तुम्हें ज़रूरत क्या थी अपनी कज़न को यहाँ लाने की? आखिर क्या साबित करना चाहते हो यहाँ सब पर? वो गुस्से से पागल हो रही थी। Yahya उसका ये रूप पहली बार देख रहा था, वरना तो वो काफ़ी नरम मिजाज की लगती थी उसे। और उस बिलाल की बकवास तुम सुन चुके होगे।
यार वो मजाक कर रहा था। क्यों इशू बना रही हो इतनी सी बात का?
Yahya पुख्ता सा गया। मैं इशू नहीं बना रही Yahya, हकीकत सिर्फ इतनी है कि तुम किसी एक लड़की के साथ रह ही नहीं सकते। तुम कपड़ों की तरह लड़कियां बदलते हो, तुम जैसा।
बकवास बंद करो नैना, वरना।
Yahya उस पर हाथ उठाता अरसल ने पर वक्त उसकी कलाई पकड़ी।
क्या हो रहा है ये सब? और Yahya तू पागल हो गया है क्या? हाथ उठाने वाला था तू नैना पर?
अरसल ने बेयकीनी से उसके पास झटके देखा। नैना आंखों में आंसू लिए उसे देखने लगी।
यार इसने मुझे पागल कर दिया है, पता नहीं क्या बक क्या बकवास किए जा रही है।
तो तुम आखिर वजह को ख़त्म क्यों नहीं कर देते? वो रोते हुए बोली।
मैं तुम्हारे लिए स्नो को नहीं छोड़ सकता नैना।
उसने अटल लहजे में कहा, मैं उसे छोड़ने का नहीं बोल रही। मैंने तुमसे कहा हमारे रिलेशन के बारे में अगर तुम अपने दोस्तों को नहीं बताना चाहते तो एक बार अपनी फैमिली से बात कर लो, या मेरी फैमिली वहाँ आ जाती है। मगर तुम्हें मेरी हर बात से एतराज़ रहा और अब तुम ऐसे फंक्शन में अपनी कज़न को साथ ले आए हो तो सब तो यही समझेंगे ना जो तुम्हारा दोस्त कह रहा था। वो आंसू पोंछते बोले जा रही थी। Yahya खामोश खड़े बस उसे देख रहा था, उसे हर्ट नहीं करना चाहता था। उसके रोने से उसे तकलीफ़ हो रही थी, मगर उसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे।
नैना मेरी बात सुनो।
मगर वो कुछ भी सुने बगैर आंसू पोंछते वापस से हॉल की तरफ जा चुकी थी।
यार अरसल मैं पागल हो जाऊंगा, ये लड़की मेरा दिमाग ख़राब कर रही है।
सर के बालों को नोचते हुए हंसियानी अंदाज से बोला। अरसल ने तासुब से सर झटका।
तो तू इसके साथ सारी ज़िंदगी गुजारने का सोच रहा था और अभी से ये हाल है। यार मैं मज़ीद कोई बहस नहीं करना चाहता, अगर तू कोई हेल्प नहीं कर सकता तो चुपचाप चला जा यहाँ से।
अरसल की बात सुने वो मज़ीद बरहम होने लगा।
यार तू यहाँ बैठ और मेरी बात एक बार ठंडे दिमाग से सुन।
उसे पास बेंच पर बिठाए अरसल ने बला की नरमी से कहा। Yahya ने सवालिया नज़रों से उसे देखा।
यार Yahya वो तुझसे प्यार करती है, उसका दिल यूं ना तोड़। मैंने उसकी आंखों में तेरे लिए खरी मोहब्बत देखी है, वैसी मोहब्बत मैंने नैना की तरफ से कभी नहीं देखी तेरे लिए। वो बहुत मासूम है मगर नैना से लाख गुना बेहतर है।
Yahya जो मुस्कुराते उसकी हर बात सुन रहा था, उससे गुमान था कि वो नैना के मुतालिक बोल रहा था, मगर जो ही उसका गुमान टूटा उसका गुस्सा भी सातवें आसमान को जा पहुंचा। दिमाग की शरियानें फटने के करीब थी।
यार, क्या पागल हो गया है तू? मुझे लगा तू नैना की बात कर रहा है। इस सब में स्नो कहाँ से आ गई? हो क्या गया है तुम सबको? पहले बिलाल, अब तू। आखिर क्यों तुम लोग मेरे सर पर ज़बरदस्ती से थोपना चाहते हो?
और यहाँ अरसल की बर्दाश्त ख़त्म हुई थी।
थोपने से क्या मतलब है तेरा? हाँ,
अरसल उसका गिरबान पकड़े धाड़ा।
वो मेरी बहन है Yahya, कोई राह में पड़ी शय नहीं जिसे मैं तेरे सर पर थोपूंगा, समझा तू? एक अच्छे दोस्त होने के नाते मैं तुझे समझा रहा हूँ कि वो लड़की नैना तेरे लायक नहीं है। तो कौन है मेरे लायक? हाँ, कौन?
Yahya उसका हाथ झटकते उससे भी ऊंची आवाज़ में धाड़ा।
वो लड़की, वो
उसके लहजे में बेजारियत थी।
वो लड़की जो अपने हक में बोल तक नहीं सकती, जिससे खुद की हिफाजत तक नहीं होती, जो बरसों किसी के हाथ हरेसमेंट का शिकार हुई मगर ज़ुबान से उसके उफ तक नहीं निकला, सिर्फ इसलिए कि वो डरपोक है। ऐसी लड़कियों से मुझे चिढ़ है डैमेट, समझा तू? मैं उसे अपनी अच्छी दोस्त मानता हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं। वो मेरी शरीक हयात कभी नहीं बन सकती, क्योंकि Yahya मीर को डरपोक लड़कियों से नफरत है।
और यहाँ अरसल समेत किसी और की उम्मीदों का प्याला भी छन करके ज़मीन बोस हुआ था। अरसल कुछ भी कहे बगैर मुड़ गया। Yahya ने रुख दूसरी तरफ फेर लिया।
आज के बाद स्नो का नाम भी मेरे सामने तेरी जुबान से अदा हुआ तो मैं भूल जाऊंगा कि तू मेरे बचपन का दोस्त है।
Yahya उसे नहीं देख सका, मगर पीछे खड़ी उमायमा शाह का रंग फूक हुआ था। जहां वो आंखों में बेयकीनी और ज़िल्लत के एहसास से आंसू लिए उसे देख रही थी, वहीं अरसल दुखे दिल के साथ आंखों में ढेरों तलासे लिए उसे तक रहा था। मगर उसे कहाँ होश था कि वो आसपास कुछ देखती। वो तो सिर्फ Yahya मीर की पुश्त देख रही थी। उसके होंठ फड़फड़ा रहे थे जैसे वो कुछ कहना चाह रही हो, मगर चेहरे पर फैले उलझे तासुरात उसे कुछ भी कहने से आरी नज़र आ रहे थे। वो अजियत में थी, मगर फिर भी उल्टे कदम लेती वापस आ गई थी। अरसल भी उसके पीछे आया था। अरसल, स्नो कहाँ है? वो Yahya को ढूंढ रही थी। अरसल ने उसे मामले की संगीनी से आगाह करते पीछे एक कोने में खड़ी स्नो की तरफ भेजा। स्नो, तुम रो रही हो? रोशानी की आवाज़ पर उसने झट से आंसू साफ किए। न, नहीं, मैं रो नहीं रही। आंखें वो साफ कर चुकी थी, मगर लहजा भर आया हुआ था। रोशानी को टूट कर उस लड़की से हमदर्दी महसूस हुई। जल्द या बदेर वो समझ जाएगा स्नो। मोहब्बत मोहब्बत होती है। मोहब्बत के बाद नफ़रत तो हो सकती है, मगर नफ़रत होने के बाद मोहब्बत नहीं हो सकती। उसके लहजे की चुभन महसूस करते रोशानी ने नज़रें दूसरी तरफ घुमा ली, जहां उसकी पहली नज़र Yahya पर टिक गई। उमायमा भी वहीं देख रही थी। बेख्तियार उसके कदम Yahya की तरफ उठे। रोशानी भी उसके पीछे गई। Yahya नैना को ढूंढता हॉल में आया था, जहां वो चेयर पर बैठी कव्वाली इंजॉय कर रही थी। बिलाल शेरसी और अरसल भी दूसरी तरफ बैठे थे। एक नज़र उन सबको देखते Yahya ने नैना को देखा।
मुझे खुद से बहुत मोहब्बत है।
वो उसकी तरफ झुकते बोला। वहाँ मौजूद इर्द गिर्द लोग साफ साफ उसे सुन पा रहे थे।
इसलिए मैं खुद को तकलीफ़ नहीं देता। और अब तुम तकलीफ़ में हो तो मुझे तकलीफ़ हो रही है, क्योंकि अपने समेत मुझे तुमसे भी मोहब्बत हो गई है। मेरी तकलीफ़ और खुशी का वास्ता तुमसे जुड़ गया है। तुम जो बोलोगी मैं वो करूँगा।
Yahya उससे करीब झुकते घुटने के बल बैठा था। नैना की खुशी की इंतहा नहीं थी। Yahya ने पॉकेट से फूल निकाला। अभी वो उसे देता, उसकी नज़रों का रुख दूसरी तरफ खड़ी उमायमा की तरफ मुड़ गया। वो उसके बचपन की दोस्त ज़रूर थी, मगर उसका फ्यूचर नहीं बन सकती थी। उमायमा के कान साएँ साएँ करने लगे। Yahya के जुमले उसके ज़हन पर पत्थर बरसा रहे थे। एक पल को दिल चाहा सब कुछ तहस नहस कर दे, नैना को आग लगा दे, आगे बढ़े, Yahya मीर का गिरबान पकड़े और चीख चीख कर उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करे। मगर फिर जो सोचा जाता है वो अक्सर तसव्वुर तक ही रह जाता है। आज भी वही हुआ था। Yahya ने सर झटकते नैना को सबके सामने प्रपोज कर दिया। आगे बढ़ने की बजाय उमैमा के कदम पीछे की जानिब उठे थे। पल को दिल ने शिद्दत से चाहा कि पीछे एक गहरी खाई हो और वो उसमें गिर जाए, फिर कभी सामने मौजूद शख्स से उसका सामना ना हो। मगर वो टकराई, उससे पीछे मुड़कर देखा, जहाँ अरसल आंखों में ढेरों शर्मिंदगी और तकलीफ़ के गहरे आसार लिए उसे ही देख रहा था।
वापस चलना चाहिए।
उससे कहने की देर थी, उमायमा अंधाधुंध बाहर की तरफ भागी थी। हैरत थी, आंख से एक आंसू तक नहीं टपका, मगर दिल था जो ऐसे टूट कर बिखरा था कि ज़रा ज़रा पाश हो गया और ऐसे टूटा कि अब जोड़ना चाहा भी तो कभी नहीं जुड़ पाता। Yahya मीर की मोहब्बत ने जो उसका तमाशा बनाया सो बनाया। अब वो शायद उसके अंजाम के हाथों मज़ीद उसकी रसवाई नहीं चाहती थी। वो चुपचाप गाड़ी में बैठ गई। रुशाने उसके पास बैठी थी। अरसल Yahya के नंबर पर मैसेज छोड़ता वहाँ से उन्हें लिए निकल गया। बिलाल भी वो सब देखता बगैर कुछ कहे वॉकआउट कर गया था।